यह उन दिनों की बात है में 90 की लव स्टोरी में आ गए हैं कुछ बदलाओ क्योंकि अभी तब तो यह प्रेम कहानी स्कूल में देखने को मिल रही थी लेकिन अब तो कॉलेक्स को ट्रैप सुरू हो चुका है और आगे की प्रेम कहानी आप देखेंगे कॉलेज में और क्या क्या होने वाला है कॉलेज में यह सब हम आपको बताई हैं लेकिन इससे पहले आपको बीते एपिसोड की जानकारी दे देते हैं जहां पिछले एपिसोड में आपने देखा कि कॉलेज के पहले दिन को लेकर सभी कितने एक्साइटेड होते हैं लेकिन कॉलेज में पहुंसते ही सारी एक्साइटमिन खत्म हो जाती है च्योंकि कॉलेज में उनका स्वागत हुआ ही कुछ इस अंदाज में जी हां कॉलेज में एंट्री करते ही समीर की कार खड़ाब हो जाती है जिसकी वज़े से कार को धक्के भी लगाने परते हैं इतना ही नहीं मुन्ना का सन गोगल्स भी तूट जाता है और बेचारे प्रिती का तो सब के सामने लंच बॉक्से गिर जाता है लेकिन इन सब की बीच एक बात अच्छी हुई है कि नैना का अद्मिशन उसी कॉलेज में हो गया जिस कॉलेज में समीर का हुआ है और समीर और नैना बैठे हैं एक ही सीट पर लेकिन नैना के लाख कोशिशों के बाद भी समीर नैना से बात करने को तयार नहीं होता वहीं आज के अपिसोड में आप देखेंगे कि कैसे समीर और नैना एक साथ बैठे होते हैं लेकिन रहते हैं बिल्पल चुप चाप इसके साथ ही आप को ये भी देखने को मिलेगा कि कैसे नयना के लाख समझाने के बाद दी समीर वहां से उठकर चला जाएगा जिससे नयना हो जाएगी काफी मायूस अब आगे क्या-क्या होने वाला है यह देखना होगा काफी मज़दार आखी समीत कब तक भागेगा नैना से? कि सब जानने के लिए बने रहे हमारे साथ और सब्सक्राइब करें हमारा चैनल टॉप न्यूज ज़स्ट पर यू टॉप न्यूज से स्वातिक रिपोड